Bollywood के दमदार एक्टर हैं pankaj tripathi. अपनी कमाल की एक्टिंग से पंकज ने लोगों के दिलों में अपनी खास जगह बनाई है। आज वो बी टाउन के लाजवाब एक्टर्स में से एक हैं, लेकिन उनके फिल्मी करियर में कई मुसीबतें भी आईं। उस वक्त में पंकज के साथ चट्टान बनकर उनकी बीवी खड़ी रही थी। आलम यह था कि पंकज के घर का खर्चा तब उनकी बीवी चलाती थी, लेकिन अब पंकज भी अपनी बीवी को स्टार बनाने की तैयारी में लग गए हैं। जी हां, पंकज की बीवी मृदुला भी अब bollywood में कदम रखने जा रही हैं, वो भी अपने ही पति के साथ। लेटेस्ट मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पंकज की तरह ही अब उनकी वाइफ मृदुला भी फिल्मों में काम करेंगी। खास बात यह है कि मृदुला किसी और फिल्म से नहीं बल्कि अपने पति pankaj tripathi की अगली फिल्म शेरदिल द पीलीभीत सागा से सिनेमा में एंट्री करने जा रही हैं। मृदुला इस फिल्म में अहम भूमिका में नजर आने वाली हैं। mridula tripathi डायरेक्टर श्रीजीत मुखर्जी की फिल्म से अपना एक्टिंग डेब्यू करने जा रही हैं। खुद पंकज ने अपनी बीवी के डेब्यू के बारे में बात करते हुए बताया कि उनकी वाइफ का डायरेक्टर से बंगाली कनेक्शन था, जिन्होंने उन्हें शेरदिल में रोल देने का वादा किया था। जैसे ही मृदुला को फिल्म का ये ऑफर मिला तो उसने तुरंत हाँ कर दी, क्योंकि उन्हें फिल्म में सुंदर बंगाली साड़ी पहनने का मौका मिला है। साथ ही उन्होंने ये भी बताया कि उनकी वाइफ को इस रोल के लिए कोई फीस भी नहीं दी गई है। फिल्म शेरदिल द पीलीभीत सागा चौबीस जून को रिलीज हो रही है, जिसमें नीरज काबी और सयानी गुप्ता भी अहम रोल में नजर आएंगे। बता दें कि पंकज कई मौकों पर अपनी बीवी को धन्यवाद कह चुके हैं, क्योंकि पंकज जब स्ट्रगल कर रहे थे तब मृदुला ने उनका साथ थामे रखा था। पंकज ने एक इंटरव्यू में बताया था कि वो बिना किसी चिंता के अपना करियर बना सके, इस वजह से ही उनकी पत्नी ने घर चलाने की जिम्मेदारी ले रखी थी। मेरी पत्नी मृदुला ने घर की सारी जिम्मेदारी संभाली थी। मैं सभी को बताता हूं कि वो घर का आदमी है। बताते चलें कि साल दो हज़ार चार में पंद्रह जनवरी को पंकज ने मृदुला का हाथ थामा था। पंकज और मृदुला की एक प्यारी सी बेटी भी है जिसका नाम आशी है। गौरतलब है कि बिहार में गोपालगंज के एक छोटे से गाँव से निकलकर पंकज ने मुंबई आकर अपनी अलग पहचान बनाई है। भले ही कभी उन्होंने खूब स्ट्रगल भी देखा, लेकिन आज वो एक लग्जीरियस जिंदगी जीते हैं। आज मुंबई में उनका आलीशान आशियाना भी है। कभी एक कमरे के मकान में रहने वाले pankaj tripathi ने साल दो हज़ार उन्नीस में मुंबई के मड आइलैंड में अपने सपनों का घर खरीदा था। ये बंगला सी फेसिंग है जो हर सुख सुविधा से लैस है। वहीं pankaj tripathi की नेटवर्थ करीब चालीस करोड़ रुपए है। ये फिल्म के लिए वो फिल्म के लिए तीन से चार करोड़ रुपए की फीस लेते हैं। आज हर फिल्म मेकर उन्हें अपनी फिल्म में लेना चाहता है। Bureau report, E twenty four.